करीब 20 साल पहले हुए काला हिरन शिकार मामले में जोदपूर कोर्ट 5 अप्रेल को बड़ा फैसला सुनाने वाली है इस मामले में बॉलिवर्ड एक्टर सल्मान खान मुख्यारोपी है जिनकी किस्मत का फैसला कल होना है सल्मान खान जेल जाएंगे या फिर उन्हें बेल मिलेगी ये कल पता चलेगा खाली में सल्मान खान वेस्ट्री की शूटिंग खत्म करके अब उठावी से भारत वापस लोटे थे इस सुन्वाई के लिए सल्मान खान अपनी फैमले के साथ जोदपूर पहुच चुके हैं जोदपूर में सल्मान खान के साथ उनकी दोनों बहने अरपिता और अलवीरा भी नच्वर आई इस मामले में सल्मान खान के साथ कई दूसरे सितारे सैफ, तबू, नीलम और सोनाली भी आरोपी हैं। सुनवाई के लिए सभी सितारे जोदपूर बहुच चुके हैं। फैसले के वक्त सभी आरोपियों को कोट में मौजूद रहना होगा। चीफ जुडिशल मजिस्विर्ट देव खत्री इस मामले में अपना फैसला सुनाएंगे। तक्रीबन 20 साल पहले दर्ज हुए काले हिरन शिकार मामले में कल बड़ा फैसला है ये। कल सल्मान खान को जेल भी हो सकती है या तो फिर उन्हें बेल मिल सकती है। लेकिन अब देखना ये होगा कि जोदपूर कोर्ट सल्मान खान पर कल क्या फैसला सुनाएगी।